Hello kids, welcome to Ritu ma'am's online class. बच्चों, आज हम आपकी कक्षा तीसरी की गणित की पाठ्यपुस्तक गणित का जादू के चैप्टर नंबर थर्टीन स्मार्ट चार्ट को करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Let's start. देखिए, सबसे पहले इस पेज पर नजर डालिए, क्या नजर आ रहा है? सुंदर सुंदर रंग बिरंगे तरह तरह के फूल, है ना? तो आप मुझे यह बताइए कि क्या आप कभी बगीचे में गए हो? हम्म, गए भी होंगे कई सारे बच्चे, है ना? और वहां पर क्या देखा आपने? क्या आपने वहां पर फूल देखे? हम्म, कई तरह के फूल देखे, अलग-अलग रंगों के फूल देखे होंगे। किस किस रंग के फूल देखे आपने वहां पर? अच्छा, ये बताओ कि वहां पर जो आपने फ्लावर्स देखे, फूल देखे, तो क्या ज्यादातर फूल पीले रंग के थे? हम्म, कुछ गार्डन में हो सकता है, कुछ बगीचे में हो सकता है कि ज़्यादातर फूल पीले रंग के हों, कुछ में हो सकता है किसी और रंग के ज़्यादातर फूल हों, है ना? तो देखो, इसमें हम यहाँ पर ये तालिका दी हुई है। इस तालिका में क्या लिखा हुआ है? इसमें लिखा हुआ है फूलों का रंग, ये फूलों का रंग लिखा हुआ है और यहाँ पर फूलों की संख्या लिखनी है। देखो, नीला, नीले रंग के फूल कहाँ पर हैं? ये रहे नीले रंग के फूल। यहाँ पर फूलों की संख्या लिखनी है, तो चलिए काउंट करते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। कितने हुए ये? आठ, एट। लाल रंग के फूल काउंट करते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। अब नारंगी, कहाँ है नारंगी? ये रहे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। और अब बैंगनी, लेट्स काउंट. एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। यहाँ पर हमने लिखा दस। अब हमने फूलों की संख्या लिख दी, तालिका पूरी कर दी है। चलिए नेक्स्ट पेज पर चलते हैं, पेज नंबर एक सौ छिहत्तर। अब यहाँ पर देखो क्या लिखा है। यहाँ पर लिखा है तालिका देखो और फूल बनाओ। सबसे पहले डैश की संख्या सबसे ज्यादा है। अब बताओ ये कितने हैं? डैश की किसकी? हमें यह देखना है कि कौन से फूल की संख्या सबसे ज्यादा है। चलिए पिछले पेज पर देखते हैं। देखो इस पेज पर किसकी संख्या सबसे ज्यादा है? बैंगनी रंग के फूलों की, ये वाले। तो हमें ये वाले फूल बनाने हैं। देखो यहाँ पर भी दिया हुआ है कि इस तरीके से आप फूल बना सकते हैं। यहाँ पर देखो और बना दो फूल।
ये देखो बन गया। अब बताना है कि ये कितने हैं, कितने थे? बारह थे ना, तो यहाँ लिखेंगे बारह। अब देखो अगला, डैश की संख्या सबसे कम है। सबसे कम फूलों की संख्या देखनी है किनकी है और वहाँ यहाँ पर बनाना है। अब बताओ ये कितने हैं, चलिए देखते हैं। देखिए सबसे कम फूल हैं नारंगी वाले, ये वाले, तो ये वाला फ्लावर बनाना है हमें पीछे। देखो हमने फूल बना लिया और कितने थे वो फूल? दस, यहाँ पर लिख दिया। अब नेक्स्ट नंबर ख, डैश की संख्या सबसे कम है। देखना है कौन से फूलों की संख्या सबसे कम है। अब बताओ ये कितने हैं, वो यहाँ लिखना है। चलिए देखते हैं पिछले पेज पर। देखो बच्चों, नारंगी रंग के फूलों की संख्या सबसे कम है, ये वाला फूल, ये वाला फूल हमें बनाना है और संख्या कितनी है? पाँच। चलिए बनाते हैं। देखो यहाँ पे बनाएंगे, देखो कैसे बनाएंगे फूल, कितने आसान तरीके से, ऐसे, ये, ये और ठीक है। अब क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अब यहाँ पे हमें ऐसे सर्कल बनाने हैं और यहाँ पे इस तरीके से कर देना है। ठीक है, ये बन गया फ्लावर। और यहाँ पर कितने हैं वो? पांच ना, यहाँ लिख दिया। डैश ज्यादा है डैश से, चलिए देखते हैं। देखो कौन से ज्यादा है किससे, हमें दो जोड़े लिखने हैं कोई से भी, तो ये इससे ज़्यादा दिखा देते हैं और ये इससे ज़्यादा, या फिर ये इससे ज़्यादा या ये इससे ज़्यादा। ठीक है, तो देखो बैंगनी तो है ही सबसे ज़्यादा ये वाले, है ना, और दिखा देते हैं कि बैंगनी नीले से ज़्यादा है और लाल नारंगी से ज़्यादा है। देखो ये वाले लाल। ठीक है, चलो बनाते हैं। चलो बच्चों देखो बैंगनी बनाएंगे यहाँ पर इसी तरीके से। ठीक है, ये देखो ये बना दिए मैंने, इसी तरीके से आप बना लेना। ये ज़्यादा है किससे? नीले से। ये वाला नीला फ्लावर हम यहाँ बना देंगे सर्कल बना के, और ये वाला इस तरीके से ऐसे बनाएंगे, देखो ऐसे, और ठीक है, और यहाँ पे बन गया फ्लावर। अब यहाँ पर भी बना देते हैं कि लाल वाला ज़्यादा है किससे, नारंगी से। तो लाल वाला देखो कितना आसान है, ऐसे बनाओ, ठीक है, फिर ऐसे, और अब क्या करना है, ऐसे करके, ये देखो बन गया। ठीक है, ये ज़्यादा है किससे, इससे। ये तो बताया था कैसे बनना है, ऐसे। कितना इजी तरीका है ना बनाने का। ऐसे कर दो, देखो बन गया फ्लावर। ठीक है, आप चाहो तो इनमें कलर भी कर सकते हो, जिस जिस कलर के ये फ्लावर्स हैं। देखो ये हो गया हमारा। अब ये देखो इस चित्र को देखो, इसमें ट्रैफिक का दृश्य देखो और उसके बाद जो नेक्स्ट पेज पर तालिका है उसको भरेंगे। चलिए नेक्स्ट पेज पर देखो बच्चों, यहाँ पे क्या पूछा गया है, यहाँ यात्रा का तरीका दिया गया है और कितने, मतलब संख्या लिखनी है। तो देखते हैं हम उस पेज पर कि पैदल लोग कितने हैं, काउंट करते हैं। देखो बच्चों, पैदल चलने वाले, लेट्स काउंट, एक दो तीन चार पाँच, और कोई भी है कहीं? तो चलिए लिख देते हैं, पैदल लोग कितने, पाँच। अब लिखना है साइकिल, साइकिल कितनी है काउंट करते हैं। देखो बच्चों, एक और दो तीन, तीन साइकिल है ना, और कहीं तो नहीं नजर आ रही ना, तो तीन लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे तीन। अब स्कूटर, लेट्स काउंट। देखो बच्चों, एक दो, और कहीं स्कूटर नजर आ रहा है आपको? नहीं है ना, तो कितने लिखेंगे, दो लिखते हैं, यहाँ लिखेंगे दो। अब यहाँ पर हमें अपनी मर्जी से लिखना है, ठीक है। चलो हम लिख लेते हैं बस, और लिख लेते हैं कार। चलो पहले सबसे पहले बस देखते हैं कितनी बसेज हैं। लेट्स काउंट, एक दो, देखो तीन चार, और कहीं दिख रही है बस? नहीं है ना कहीं। कितनी बसेज हैं? चार। चलिए लिखते हैं, तो यहाँ लिख देंगे चार। अब कार काउंट करते हैं, देखो कार काउंट करते हैं कितनी है, एक दो तीन, और कहीं है कार? नहीं है ना, तो तीन लिख देते हैं।
तीन। तो चलिए अब कुछ और लिखते हैं यहाँ पर, यात्रा का तरीका लिखते हैं। यहाँ पर हम लिख देते हैं बैलगाड़ी, ठीक है। चलिए बैलगाड़ी काउंट करते हैं। देखो यहाँ पर कहीं दिख रही है बैलगाड़ी, ये रही। और कहीं, और कहीं तो है ही नहीं, एक ही बैलगाड़ी है। तो चलो लिखते हैं, यहाँ लिखेंगे एक। बाकी और भी वाहन आप लिख सकते हैं यहाँ लाइन लगाकर, आप यहाँ पर ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं। तो चलिए अब इन प्रश्नों के जवाब दो करते हैं। नंबर क्या है, इस चित्र में आने जाने का कौन सा तरीका सबसे ज्यादा दिखाई दे रहा है? देखो चित्र में देखना है हमने, इस तालिका में से देखना है, ठीक है। तो सबसे ज्यादा कौन सा है? पैदल। तो यहाँ क्या लिखेंगे? पैदल जाने का तरीका। चलो अब अगला, आने जाने का कौन सा तरीका, मतलब गाड़ी वाला सबसे कम दिखाई दे रहा है गाड़ियों में? देखो बैलगाड़ी का। अब बैलगाड़ी बहुत ही कम हो गई है, है ना, बहुत कम यूज करते हैं। अब पैदल चलने वाले लोगों की संख्या डैश की संख्या से ज़्यादा है, किसी से भी लिख सकते हैं, साइकिल वालों से या स्कूटर से, बस, कार, बैलगाड़ी से, किसी से भी सबसे ही ज़्यादा है। कुछ भी लिख दो यहाँ पर। तो हम लिख सकते हैं साइकिल की संख्या से, ठीक है। अगला, बसों की संख्या डैश की संख्या से कम है। देखो चार है ना बस, तो किसकी संख्या से कम है? पैदल लोगों की संख्या से, या लिख सकते हैं पैदल यात्रियों की संख्या से, ये लिख सकते हैं या फिर ये भी लिख सकते हो, ठीक है। तो बच्चों आज के लिए इतना ही काफी है, बाकी का नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए बाय बच्चों।